Everyone, welcome to my YouTube channel. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो जिसे हम कंटिन्यू चल कर रहे हैं। तो हमने सेवन वीडियोस अपलोड कर दी हैं, ये आपकी एट वीडियो है। इसी तरीके से कंटिन्यू वन लाइनर के क्वेश्चन जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है हम कवर करेंगे। पीजीटी का लेवल है ये और एनटीए नेट के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। यदि आप बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं तो इस चैनल को, इस वीडियोस को ज़रूर देखें ताकि आपका जो बेस है वो क्लियर हो जाए। और चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो, टाइम वेस्ट ना करें। क्वेश्चन नंबर है हमारा ट्वेंटी थ्री, samajsastra को एक शिल्प कहने वाला कौन है? samajsastra को सिर्फ किसने कह के बुलाया है? तो ये है आपके सी राइट्स मिल, इन्होंने samajsastra को एक शिल्प कहने के लिए कहा है, क्राफ्ट। ठीक है, नेक्स्ट है samajsastra का उद्गम स्थल क्या है? तो मतलब samajsastra का जो उद्भव हुआ था तो वहाँ उत्पत्ति हुई थी फ्रांस में हुई थी। ठीक है, samajsastra का विकास अमेरिका में हुआ, उत्पत्ति हुई थी फ्रांस में, लेकिन विकास कहाँ हुआ है? अमेरिका में। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि जो sociology के लिए जो कंटेंट चाहिए था, जो स्टेट मतलब मटेरियल चाहिए था, वो अमेरिका में आसानी से और अधिक सुलभ तरीके से मिल गया। फ्रांस में वो चीज़ की कमी थी, इस वजह से उत्पत्ति तो हो गई फ्रांस में, लेकिन उसका विकास वहाँ पे नहीं हो पाया। ठीक है, तो वो हुआ था अमेरिका में। तो ये भी याद रखना है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। आगे देखते हैं samajsastra का वैज्ञानिक अध्ययन करता है। तो वैज्ञानिक अध्ययन samajsastra का सम, samajsastra समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है। ये किसकी है? ये जो गिडिंग्स हैं, गिडिंग्स जी की है। तो ये किसकी है? गिडिंग्स जी की। तो वैज्ञानिक जो विधि है, samajsastra को समाज का वैज्ञानिक अध्ययन कहा जाता है गिडिंग्स के द्वारा। नेक्स्ट है samajsastra जो प्रथम पुस्तक के लेखक हैं वो कौन है? samajsastra के जो प्रथम पुस्तक हर्बर्ट स्पेंसर ने लिखी थी, प्रिंसिपल ऑफ sociology. नेक्स्ट है samajsastra का क्रमबद्ध अध्ययन किया है, तो किसने किया है क्रमबद्ध? तो ये हर्बर्ट स्पेंसर ने किया है। नेक्स्ट है samajsastra सामाजिक तथ्यों का अध्ययन है। samajsastra सामाजिक तथ्यों का अध्ययन, तथ्यों की बात कौन करता है? दुर्खिम जी करते हैं। तो आंसर हमारा दुर्खिम राइट है। टोटमवाद किस समाज द्वारा फॉलो किया जाता है? तो टोटमवाद जो है जनजातीय जो समाज है, आदिवासी वगैरह जनजातीय समाज हैं, उनके अनुसार इसको फॉलो किया जाता है टोटमवाद को। नेक्स्ट है कॉन्शियसनेस ऑफ काइंड की अवधारणा किसने? तो ये गिडिंग्स जी ने दी है, चेतना।
इसकी अवधारणा किसने दी है? गिडिंग्स जी ने। नेक्स्ट है what is sociology. What is sociology किसकी है? sociology ये है आपका एलेक्स इंकल की। किसकी है? एलेक्स इंकल की। विज्ञान के विचार के लेखक कौन है? विज्ञान के विचार के लेखक फ्रांसिस बेकन है। कौन है? फ्रांसिस बेकन, फ्रांसिस बेकन है। नेक्स्ट है सामाजिक दर्जा और सामाजिक गतिशीलता की धारणा दी किसने दी है? अगस्ट कॉम्ट ने। किसने? अगस्ट कॉम्ट ने। सामाजिक दर्जा, सामाजिक गतिशीलता की धारणा अगस्ट कॉम्ट की है। नेक्स्ट है वेस्टेहन की अवधारणा किसने दी है? तो वेस्टेहन एक विचार है जो आदर्श विचार कहा जाता है, मैक्स वीबर द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट है समाज संघर्ष से पार का सहयोग है। मैक्स वीबर ने समाज संघर्ष से पार का सहयोग है, ये किसका है? मैकाइवर का। किसका है? मैकाइवर का। समाज संघर्ष से पार का सहयोग है। नेक्स्ट है the communication sorry the accumulation on the world scale, ये किसकी है? ये सामीन आमीन ने लिखी है। किसने? सामीन आमीन ने लिखी है। The accumulation on the world scale. समूह मन का सिद्धांत किसने दिया है? एम सी डगलस ने दिया है समूह मन का सिद्धांत। और नव साम्राज्यवाद और किस नाम से जाना जाता है? तो ये डॉलर साम्राज्यवाद के नाम से भी जाना जाता है नव साम्राज्यवाद। नेक्स्ट है capital social capital socialism socialism and democracy book जो है ये किसकी है? कैपिटल सोशलिज्म एंड डेमोक्रेसी ये किसकी बुक है? जोसेफ एसुप्टर की। किसकी? जोसेफ एसुप्टर की। नेक्स्ट है माइंड एंड सोसाइटी, ये किसकी है? प्लेटो जी की है। मरीजन मैन जो है ये किसका है अवधारणा? तो रॉबर्ट इजरा पार्क का है। किसका है? Robert Ezra Park. Human group George Sempter Homans, जो ह्यूमन्स हैं उन्होंने ये बुक लिखी है, होम्स ने, ह्यूमन ग्रुप। नेक्स्ट है प्रथम संगठन इंडियन sociology की स्थापना कहाँ हुई थी? प्रथम संघ इंडियन sociology, जो प्रथम संगठन इंडियन sociology है इसकी स्थापना कहाँ हुई थी? मुंबई में हुई थी।
samajsastra मानव समाज का अध्ययन है, किंग्सले डेविस का दिया हुआ कॉन्सेप्ट है। samajsastra मानव संबंधों का विज्ञान है, अर्नोल्ड ए रोज का है। अर्नोल्ड ए रोज का samajsastra मानव संबंधों का विज्ञान है। samajsastra में सामाजिक संरचना का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? संरचना का प्रयोग किसने किया है samajsastra में? तो हर्बर्ट स्पेंसर ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ sociology में किया है। ठीक है। सोशल चेंज पुस्तक किसकी है? मूर जी की है। सोशल चेंज, सोशल चेंज किसकी बुक है? तो मूर जी की है। सामाजिक परिवर्तन के प्रमुख सिद्धांत हैं चक्रीय और रेखीय सिद्धांत। धर्म की उत्पत्ति के आत्मवाद का जो या जीववाद जो सिद्धांत है उसके जन्मदाता कौन है? तो टाइलर जी हैं। टाइलर ने धर्म की उत्पत्ति के आत्मवाद या जीववाद सिद्धांत को दिया है। धर्म का विकास बहुदेववाद से एक देववाद की ओर हुआ, ये किसका कॉन्सेप्ट है? ये टाइलर का है। बहु की तरह, बहुवाद से एक देववाद की तरफ हुआ है, ये किसका है? टाइलर जी का है। मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस नहीं है, उन्नीस सौ उनतालीस, thirty nine. History of caste in India Ketkar की है। किसकी है? केतकर की। History of caste in India. तो ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। I hope ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे होंगे और वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। और इसी तरह चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thanks for watch.